Hello friend, welcome to our YouTube channel Engineers Group. Friend, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जेपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर 2019 का जो सिविल इंजीनियरिंग का जो एग्जाम हुआ था उसमें दो पेपर पूछे गए थे, पहला जनरल स्टडीज का और दूसरा जो था टेक्निकल पेपर। तो आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो सिविल इंजीनियरिंग का जो पेपर हुआ था उसमें जो जनरल स्टडीज पूछा गया था उसके बारे में, ठीक है। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी तक पार्ट वन में, और पार्ट टू जो आएगा उसमें हम लोग फिफ्टी वन से लेकर हंड्रेड तक कवर करेंगे, जिसका सॉल्यूशन हम लोग डिटेल में करेंगे। तो फ्रेंड, ये जो आज हम करने वाले ये है सेट सी, ठीक है, जो सेट सी है जनरल स्टडीज का, उसका हम लोग डिटेल में सॉल्यूशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number first, question number first ये कह रहा है कि which vitamin among the following is produced in skin in sunlight, यानी कि निम्न में से कौन सा विटामिन सूर्य के प्रकाश में त्वचा में बनता है। Option number A vitamin D, option number B vitamin C, option number C vitamin A और option number D vitamin B. तो फ्रेंड, इसमें जो सूर्य के प्रकाश से जो त्वचा में बनता है वो है विटामिन डी, यानी कि option A is correct. Question number two, question number two ये कह रहा है फ्रेंड कि which one pair is not correct, यानी कि निम्न में से कौन सा पेयर जो है वो सही नहीं है। पहला पेयर ऑप्शन ए में यह है कि डॉक्टर अंबेडकर इनको मूक नायक बोला जाता था क्या। ऑप्शन बी महात्मा गांधी, इनको यंग इंडिया के नाम से भी बोला जाता था क्या। Option number C Gopal Krishna Gokhale, इनको बॉम्बे क्रॉनिकल बोला जाता था क्या। या फिर option number D Debendranath Tagore, इनको इंडियन मिरर बोला जाता था क्या। तो इसमें जो है देवेंद्रनाथ टैगोर इनको बोला जाता था, महात्मा गांधी इनको यंग इंडिया के नाम से बोला जाता था और बी आर अंबेडकर जो है इनको मूक नायक बोला जाता था। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी जो है गोपाल कृष्ण गोखले, इनको बॉम्बे क्रॉनिकल नहीं बोला जाता था। Option number C is correct. Question number next, question number next ये कह रहा है फ्रेंड कि which has released energy transmission index 2019, ठीक है, कि किस संस्था ने एनर्जी ट्रांसमिशन इंडेक्स 2019 जारी। One World Bank, option number B World Economic Forum, option number C IMF और ऑप्शन डी जो है नन ऑफ दिस। तो फ्रेंड, इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर थ्री का वो है आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है ये करेक्ट है। Question number next friend, question number next ये कह रहा है कि how Aliyar, Isapur and Kangsabati are similar, यानी कि अलियार, ईसापुर और कंगस्ताबाती किस प्रकार सिमिलर है। Option number A uranium uranium deposit, option number B tropical rain forecast forests, option number C जो है वाटर रिजर्वायर्स, या फिर option number D none of this. तो फ्रेंड, इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि water reservoirs. Question number next, question number next ये कह रहा है फ्रेंड कि the Indian Independence Act was passed by British Parliament in, यानी कि ब्रिटिश संसद द्वारा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पारित हुआ, कब हुआ था? मार्च 1946, जुलाई 1946, सी जो है जून 1947 या फिर डी जुलाई 1947। तो फ्रेंड, ये जो हुआ था वो हुआ था जुलाई 1947, यानी कि option D is correct. Question number next, question number next friend ये कह रहा है कि which one of the following pair is not correct, ठीक है, इनमें से कौन सा जोड़ा जो है वो सही नहीं है। इसमें जो देख रहे हैं एक साइड जो है बैटल के बारे में दिया हुआ है और वो दिया सेकंड ईयर दिया ईयर में हुआ था, तो इनमें से कौन सा ऐसा पेयर है जो करेक्ट नहीं है। तो ऑप्शन ए देखते हैं, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत जो कि 1526 में हुआ था, जो कि सही है, 1526 में हुआ था ये। ऑप्शन बी जो है battle of Khanwa 1527, battle of Khanwa जो था 1527 में हुआ था। ऑप्शन सी जो है बैटल ऑफ प्लासी सत्रह ठीक है, जो बैटल ऑफ प्लासी था वो सत्रह में नहीं हुआ था, तो ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट है। बैटल ऑफ चित्तौड़गढ़ जो है वो पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है उसका ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट है। Question number seven, question number seven friend ये कह रहा है कि which is the recipient of 66 Dada Saheb Phalke award 2018, ठीक है, यानी कि जो छियासठ में दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2018 में दिया गया था वो किनको दिया गया था, ठीक है। Option number A Girish Karnad, option number B Amitabh Bachchan, option number C Raj Babbar, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है नन ऑफ these, ठीक है। तो फ्रेंड 2018 का जो दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया था वो दिया गया था अमिताभ बच्चन को, तो option number B is correct. Question number next, question number next friend ये कह रहा है कि which Indian sports professional has been listed in Time hundred next is, ठीक है, इनमें से कौन सा भारतीय खिलाड़ी को टाइम हंड्रेड नेक्स्ट सूची में शामिल किया गया है। Option number A Dutee Chand, option number B Hima Das, option number C PV Sindhu, या फिर ऑप्शन नंबर डी नीरज चोपड़ा। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर है वो है दूती चंद। दूती चंद को जो है टाइम हंड्रेड नेक्स्ट में सूची में जो है स्थान दिया गया था, शामिल किया गया था। Next question number nine, question number nine friend ये कह रहा है कि Aala is a popular music of which region, ठीक है, यानी कि आला जो है किस क्षेत्र का लोकप्रिय संगीत है। Option number A Bundelkhand, option number B Nimar, option number C Malwa, या फिर option number D none of this. तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है आपको ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये जो है आला जो है पॉपुलर म्यूजिक है वो बुंदेलखंड एरिया का है, ठीक है, बुंदेलखंड रीजन का, ठीक है। Question number ten, question number ten ये कह रहा है फ्रेंड कि one petabyte is equal to, ठीक है, वन पेटाबाइट जो है किसके इक्वल है, ठीक है, टेन टेराबाइट के इक्वल, थाउजेंड टेराबाइट के इक्वल, हंड्रेड टेराबाइट के इक्वल, या फिर नन ऑफ this. तो फ्रेंड क्वेश्चन नंबर टेन जो है यानी कि one petabyte is equal to होता है थाउजेंड टेराबाइट, तो option number C is correct. Question number next, question number next जब देखते हैं इलेवन, ठीक है, इलेवन ये कह रहा है हु फाउंडेड आजीविका सेक्ट, ठीक है, यानी कि जो ये आजीविका जो है उनके संस्थापक जो है वो कौन थे, ठीक है। Option number A Mahatma Buddha, option number B जो है कपिल, या फिर ऑप्शन नंबर सी जो है मखली घोषला, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है बद्रायण, ठीक है। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है आपको ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मखली गोशाल, इन्होंने जो है आजीविका संप्रदाय के संस्थापक थे मखली घोषाल, यानी कि option number C is correct. Question number twelve, question number twelve ये कह रहा है फ्रेंड कि कुतुबुद्दीन ऐबक वाज ए तुर्किश, ठीक है, यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक एक तुर्क था, वो क्या था, यानी कि तुर्क तो था लेकिन वो क्या था, ठीक है, यानी कि वो nobleman, option B merchant, option C writer या फिर ऑप्शन डी जो है स्लेव, यानी कि वो जो था कुलीन व्यक्ति था या फिर मर्चेंट यानी कि व्यापारी था, ऑप्शन सी जो है या लेखक था फिर या ऑप्शन डी जो है गुलाम था। तो फ्रेंड कुतुबुद्दीन ऐबक जो था एक स्लेव था यानी कि वो गुलाम था। ठीक है, तो option number D is correct. Question number thirteen, question number thirteen friend ये कह रहा है कि Turkish nobility Turkan one, Turkan one Chahalgani was created by, जो तुर्की कुलीन वर्ग तुर्कन ए चहलगानी जो था वो किसने बनाया था? Option A Qutubuddin Aibak, option B Iltutmish, option C Razia या फिर ऑप्शन डी बलबन। तो फ्रेंड ये जो था ये नोबल जो था तुर्कन फर्स्ट, ये जो था इन्होंने मतलब यानी कि इल्तुतमिश, ठीक है, इन्होंने, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट है। Question number fourteen, question number fourteen friend ये कह रहा है Mahatma Buddha give his first sermon at, यानी कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहां दिया था? Option number A Bodh Gaya, option number B Kapilavastu, option number C Pataliputra या फिर ऑप्शन नंबर डी सारनाथ। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है फोर्टीन का वो है सारनाथ। जो महात्मा बुद्ध थे पहला जो उपदेश दिए थे वो सारनाथ में दिए थे। तो option number D is correct. Question number fifteen, question number fifteen क्या कह रहा है? Oldest of the Vedas is, ठीक है, यानी कि सबसे प्राचीन वेद कौन सा है इनमें से? Option A Samaveda, option B Yajurveda, option C Rigveda या फिर ऑप्शन डी अर्थवेद। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है फिफ्टीन का वो है ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऋग्वेद। ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन वेद है। क्वेश्चन नंबर, तो question number sixteen, question number sixteen ये कह रहा है फ्रेंड कि Jambudvipa in fourteen century Java's text was refer to, यानी कि चौदहवीं शताब्दी में जावा की पुस्तकों में जाम्बूद्वीप किस देश को कहा गया है? Option A India, option B Indonesia, option C China या फिर ऑप्शन डी श्रीलंका। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए इंडिया। ठीक है, जो ये जावा की पुस्तक थी उसमें जाम्बूद्वीप जो है इंडिया को कहा गया था चौदहवीं शताब्दी में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो है option number A is correct. Question number next, question number seventeen, सत्रह क्या कह रहा है फ्रेंड कि which of the following statement about Aurangzeb is correct. ठीक है, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन औरंगजेब के बारे में सत्य है? ठीक है, option A he forbade the kalma being inscribed on coins, option B discontinued the festival of Navroz, option C appointed muhtasib या फिर option D all of these. ठीक है, यानी कि उसने सिक्कों पर कलमा लिखवाना बंद कर दिया, ऑप्शन बी जो है यानी कि नवरोज का त्यौहार मनाना समाप्त कर दिया, या फिर ऑप्शन डी सी जो था मुँह मुहतसिब नियुक्त किया, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो था यानी कि नन ऑफ these. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 17 जो है फ्रेंड इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सभी इनमें से सभी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। Question number 18, question number 18 friend ये कह रहा है कि the Chishti order was established in India by, ठीक है, यानी कि भारत में चिश्ती जो सिलसिला था यानी कि किसने प्रारंभ किया था। ठीक है, option number A Sheikh Moinuddin, option number B Bakhtiyar Kaki, option number C Sheikh फरी-, Fariduddin, या फिर ऑप्शन नंबर डी नसरुद्दीन चिराग। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है शेख मोइनुद्दीन, यानी कि option number A is correct. Question number next, question number next ये कह रहा है फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कह रहा है the author of Shahnama was, ठीक है, यानी कि शाहनामा का लेखक जो था वो कौन था? Al Biruni, option B Faizi, option C Firdausi, या फिर ऑप्शन डी मलिक मोहम्मद जैसी। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो फिरदौसी। जो शाहनामा था, शाहनामा जो पुस्तक था उनका जो लेखक था वो था फिरदौसी। ठीक है, question number 20, question number 20 friend ये कह रहा है कि the book loyal, question number 20 जो कह रहा है the book loyal Mohammedan of India is a pioneer work of, यानी कि लॉयल मोहम्मडन ऑफ इंडिया नामक किताब जो थी वो किसकी रचना थी? ऑप्शन नंबर ए जो कह रहा है Syed Mahmud, option number B sir Syed Ahmad Khan, option number C जो है मोहसिन उल मुल्क, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है विकार उल मुल्क। ठीक है, तो फ्रेंड क्वेश्चन नंबर 20 जो था उसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि sir Syed Ahmad Khan. Option number B is correct. Option number B जो है फ्रेंड इसका जो है वो करेक्ट है, सही है। Question number next, question number, question number twenty, twenty one, question number 21 friend ये कह रहा है कि Annie Besant translated Gita into English under the title of, यानी कि एनी बेसेंट ने गीता का जो अनुवादन किया था इंग्लिश में उनका शीर्षक क्या था? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है न्यू इंडिया, ऑप्शन बी जो है कॉमनवेल्थ, ऑप्शन सी जो है आपका वो है आपका सिरे अकबर, या फिर ऑप्शन डी लोटस सॉन्ग। तो फ्रेंड एनी बेसेंट ने जो गीता का ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में, उसका जो इनमें से कोई ऑप्शन है वो सही नहीं है। वो जो इनका जो था, या तो फिर इनको बोलते थे द भागवत गीता या फिर द लॉर्ड सॉन्ग। ठीक है, इन्होंने जो ट्रांसलेशन किया था उन बुक का जो शीर्षक था वो था द लॉर्ड सॉन्ग या फिर द भागवत गीता या फिर द लॉर्ड सॉन्ग। तो इनमें से जो ऑप्शन है वो कोई करेक्ट नहीं है। क्वेश्चन नंबर 22, 22 ये कह रहा है कि हु रोट जो है फतुहत ए फिरोज शाही। ठीक है, यानी कि फतुहत ए फिरोज शाही के लेखक कौन थे? ठीक है, option A Barni, option B जो है इसामी, ऑप्शन सी जो है फिरोज शाह तुगलक, या फिर ऑप्शन डी जो है अफीफ। ठीक है, तो फ्रेंड ये जो बुक था फतुहत फिरो फतुहत ए फिरोज शाही, इनका जो राइटर था वो थे ऑप्शन नंबर सी यानी कि फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक जो है इस बुक को लिखे हुए थे। ठीक है, question number next, question number next friend ये कह रहा है कि who had started khaki dress for British Indian soldiers. ठीक है, यानी कि ब्रिटिश भारतीय सैनिकों के लिए खाकी वर्दी की शुरुआत किसने की थी? Option number A sir Lawrence, option number B William Hunter, या फिर option number C Lord Burleigh, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है सर हैरी वर्नेट लिम्सडेन। ठीक है, तो फ्रेंड ये जो खाकी वर्दी का जो शुरुआत था वो जो है किए थे सर हैरी बर्नेट लम्सडेन। तो option number D is correct. Question number next 24, 24 friend ये क्या कह रहा है कि Digambar and Shwetambar were major sect of which religion, यानी कि दिगंबर और श्वेतांबर जो है दो मुख्य संप्रदाय हैं किस धर्म के हैं। ठीक है, तो फ्रेंड ये जो दिगंबर और श्वेतांबर हैं वो है जैनिज्म के, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट। ठीक है, दिगंबर और श्वेतांबर, श्वेतांबर जो होते हैं फ्रेंड वो यानी कि श्वेत जो है वस्त्र धारण करते हैं और दिगंबर जो होते हैं कोई वस्त्र धारण नहीं करते हैं, जो कि जैनिज्म जो है जैन धर्म से ये लोग आते हैं। ठीक है, question number next, question number जो 25 है, 25 ये कह रहा है कि who represented Indian National Congress in the Brussels Congress of 1927। ठीक है, यानी कि 1927 की ब्रुसेल्स कांग्रेस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे वो है Gandhi ji, option number B जो है Jawaharlal Nehru, option number C Subhash Chandra Bose, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है आचार्य कृपलानी। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, 1927 में जो हुए थे इनका जो कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किए थे वो किए थे जवाहरलाल नेहरू। तो 25 का option number B is correct. Question number 26, friend question number 26 ये कह रहा है कि who form the All India Kisan Sabha in 1936। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है कुमारानंद, ऑप्शन नंबर बी जो है Sahajanand Saraswati, option number C जो है एस ए डांगे, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है महेंद्र सिंह टिकैत। ठीक है, यानी कि 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किसने की थी? तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है सहजानंद सरस्वती जी। ठीक है, तो option number B is correct. Question number 27, question number 27 ये कह रहा है कि who is popular as Frontier Gandhi in Indian history. ठीक है, यानी कि भारत के इतिहास में सीमांत गांधी के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? Option number A Mahatma Gandhi, option number B Rajmohan Gandhi, option number C Mazharul Haq, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है खान अब्दुल गफूर खान। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है Khan Abdul Ghafoor Khan. Option number D is correct. Question number 28, friend question number 28 क्या कह रहा है कि in 1913 Lala Hardayal founded the Ghadar Party in. ठीक है, इसका मतलब ये है कि जो 1913 के अंदर 1913 में जो लाला हरदयाल थे वो गदर पार्टी की स्थापना की थी, वो कहाँ किए थे? ठीक है, न्यूयॉर्क में, टोक्यो में, सैन फ्रांसिस्को में या फिर काबुल में। तो फ्रेंड ये जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सैन फ्रांसिस्को में। वहाँ पे इन्होंने क्या किया था, इसकी स्थापना, गदर पार्टी की स्थापना की थी। ठीक है, question number 29, question number 29 friend क्या कह रहा है कि who became the first minister of education in the Indian government, यानी कि भारत सरकार में प्रथम शिक्षा मंत्री कौन बने थे? Option number A Zakir Hussain, option number B Maulana, option number C Rafi Ahmad Kidwai या फिर option number D G B Pant. ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है option number B Maulana Azad. Maulana Azad जो थे ये जो थे भारत सरकार में जो थे वो फर्स्ट जो है शिक्षा मंत्री बने थे। Question number next thirteen, question number तीस, तीस ये कह रहा है कि रानी, रानी गौदनलियू ने launch a tribal movement to oust the British form. ठीक है, इन्होंने जो था रानी गौदल्यू ने अंग्रेज को भारत से निकालने हेतु आदिवासी आंदोलन चलाया था, वो जो है कहाँ चलाया था? ठीक है, गुजरात के अंदर, हिमाचल प्रदेश के अंदर, मणिपुर के अंदर या फिर मध्य प्रदेश के अंदर। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मणिपुर के अंदर ये जो थे ये रानी गौदिन्यू जो थे अंग्रेज के खिलाफ जो थे आदिवासी आंदोलन की शुरुआत इन्होंने मणिपुर से की थी। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्टी वन, थर्टी वन ये कह रहा है कि who run the home rule movement in India, यानी कि भारत में होम, होम रूल आंदोलन किसने स्टार्ट किया था, किसने चलाया था? Option number A Annie Besant, वो जो था तिलक जी यानी कि Bal Gangadhar Tilak. Option number B जो है Nehru and Gandhi ji. Option number C जो है हसरत मोहानी वो रानाडे। ऑप्शन नंबर डी जो है मदन मोहन मालवीय एंड मोतीलाल नेहरू। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है एनी बेसेंट एंड बाल गंगाधर तिलक, यानी कि option number A is correct. Question number thirty two, question number thirty two ये कह रहा है Sher Shah currency Dam was made of which metal. जो शेरशाह ने जो करेंसी चलाई थी डम, वो किस मेटल से बने हुए थे? Option number A silver, option number B gold, option number B copper या फिर option number D none of these. तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी, ये जो थे कॉपर के जो करेंसी थे ये चलाए थे शेरशाह सूरी ने। Question number thirty three, question number thirty three friend ये कह रहा है the first electric train run in India on which route, यानी कि इंडिया में जो था पहली बार जो इलेक्ट्रिक से चलने वाली ट्रेन जो थी वो किस रास्ते पर चली थी? Option number A Bombay to Madras, option number B Surat to Bombay, option number C Bombay BT to Kurla harbour या option number D Madras to Bangalore. तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है C Bombay BT to Kurla harbour. तो option number C is correct. Question number thirty four, question number thirty four ये कह रहा है कि which Indian sports person has won gold in fourteen Asian shooting championship recently. ठीक है, यानी कि चौदहवां एशियन चैंपियनशिप जो अभी हुआ था उसमें जो है इंडिया की तरफ से कौन से ऐसे स्पोर्ट्स पर्सन है जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था शूटिंग के अंदर। ठीक है, तो option number A Gagan Narang, option number B Manu Bhaker, option number C Jitu Rai या फिर option number D Heena Sidhu. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है Manu Bhaker, option number B is correct. Question number thirty five, question number thirty five ये कह रहा है फ्रेंड कि who has been appointed as the first lieutenant governor of the union territory of Ladakh. ठीक है, आप लोगों ने अभी देखा होगा कि लद्दाख जो है वो अब जो है यूनियन टेरिटरी जो है वो स्टेट हुआ करते थे, लेकिन अब जो है करंट में जो है वहाँ पे जो है थ्री सेवेंटी और जो थर्टी फाइव ए जो था वहाँ पे आर्टिकल वो वहाँ से हटा दिया गया है। ठीक है, और इसको बना दिया गया है यूनियन टेरिटरी। तो इनके जो फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो कौन थे? R K Mathur, option B जो है कालराज मिश्रा, ऑप्शन सी जो है भगत सिंह, ऑप्शन सी जो है भगत सिंह कोश्यारी या फिर ऑप्शन डी जो है नन ऑफ this. तो जो पहले गवर्नर हैं वो हैं R K Mathur, option number A is correct. Question number thirty six friend, question number thirty six ये कह रहा है कि Gitanjali is collected work of famous poet. ठीक है, यानी कि गीतांजलि जो है किस प्रख्यात कवि की जो है रचना है। ठीक है, option number A Mirza Ghalib, option number B Panini, option C Banabhatta या फिर ऑप्शन नंबर डी रविंद्रनाथ टैगोर। तो फ्रेंड ये जो है गीतांजलि जो है ये रविंद्रनाथ टैगोर जो है इनकी रचना है। तो option number D is correct. Question number thirty seven, name of the author of Anand Math. ठीक है, यानी कि आनंद मठ के लेखक कौन है? ठीक है, Rabindranath Tagore, option C Bankim Chandra, option C Aurobindo Ghosh या फिर ऑप्शन डी राजा राम मोहन रॉय। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है बंकिम चंद्र। जो ये आनंद मठ जो पुस्तक है इनके जो लेखक है वो है बंकिम चंद्र। तो option number B is correct. Question number 38, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 38 ये कह रहा है कि Indian army recent mountain combat exercise Him Vijay, यहाँ पे देख रहे हैं हिम विजय, ठीक है, हेल्ड इन व्हिच स्टेट. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 38 ये कह रहा है फ्रेंड कि जो अभी, ठीक है, हाल में ही भारतीय सेना द्वारा पर्वतीय युद्धाभ्यास जिसका नाम था हिम विजय, वो किस राज्य में किया गया था? Option number A Himachal Pradesh, option number B Uttarakhand, option number C Arunachal Pradesh या फिर ऑप्शन नंबर डी सिक्किम। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है option number C Arunachal Pradesh. ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में ये एक्सरसाइज हिम विजय जो था वो किया गया था। ठीक है, question number 39, question number 39 ये कह रहा है recently launched Prakash portal of central government have been developed by which organisation. यानी कि हाल में ही केंद्र सरकार द्वारा एक प्रकाश पोर्टल जो है लॉन्च किया गया था, वो किस संस्था के द्वारा जो है विकसित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे फ्रेंड देख रहे हैं आप एनटीपीसी, ऑप्शन नंबर बी जो है power grid corporation, option number C जो है एनएचपीसी या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है कोल इंडिया। तो फ्रेंड ये जो था वो एनटीपीसी जो है के द्वारा जो है विकसित किया गया था। ठीक है, तो option number A is correct. Question number 14, 40, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 40 क्या कह रहा है कि which Indian sports person was honoured with the lifetime achievement award in Indian Sports Award 2019। यानी कि इनमें से कौन से ऐसे भारतीय खिलाड़ी हैं जिनको इंडियन स्पोर्ट्स अवार्ड 2019 में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था? Option number A Sachin Tendulkar, option number B Milkha Singh, option number C Sourav Ganguly या फिर ऑप्शन नंबर डी जसपाल राणा। तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड वो है option number B Milkha Singh, इनको ये अवार्ड दिया गया था। Question number thirty one, forty one, question number forty one friend ये कह रहा है कि what is the name of recently launched NASA satellite to study ionosphere. ठीक है, यानी कि अभी मतलब हाल में ही आयनोस्फीयर के अध्ययन के लिए जो है नासा जो है उन्होंने एक सैटेलाइट मतलब भेजा है वहां पे, उनका नाम क्या है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है I C O N, option number B है I C O N first, option number C जो आई ओ एन ओ फर्स्ट, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है आई ओ एन ओ। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि I C O N is correct. Question number 42, question number 42 friend ये कह रहा है कि who have been appointed as the Chief Justice of Jharkhand High Court recently। 2019 में जो एग्जाम हुआ था उस टाइम जो झारखंड हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे वो किस किनको नियुक्त किया गया था? Option number A justice Ajay Kumar, option number B जो है वो है अमरेश्वर प्रताप शाही, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है डॉक्टर रवि रंजन, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है नन ऑफ this. तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है डॉक्टर रवि रंजन। ये जो थे 2019 में जब एग्जाम हुआ तो वो उस टाइम के जो थे चीफ जस्टिस थे डॉक्टर रवि रंजन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 43, 43 ये कह रहा है कि which Indian state has recently launched children safety app, यानी कि हाल में ही किस भारतीय राज्य ने शिशु सुरक्षा ऐप को लॉन्च किया है? Option number A Uttar Pradesh, option number B Jharkhand, या ऑप्शन नंबर सी असम, या फिर ऑप्शन नंबर डी सिक्किम। तो फ्रेंड ये जो चिल्ड्रेन सेफ्टी ऐप जो है लॉन्च किए थे ये किए थे असम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 44, 44 ये कह रहा है कि when the International Day of the Girl Child was celebrated recently, यानी कि हाल में ही अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस किस दिन मनाया गया? ठीक है, on fifth October, on ninth October, या फिर option number C on fourteenth October, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो ऑन एलेवेंथ अक्टूबर। तो फ्रेंड अभी जो रिसेंटली जो मनाया गया था वो मनाया गया था ऑन एलेवेंथ अक्टूबर को जो है ये बालिका दिवस मनाया गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 45, 45 फ्रेंड ये कह रहा है कि who has won the Nobel in the field of literature of 2018 recently। ठीक है, यानी कि साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2018 के लिए नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? Option number A Peter Handke, option number B जो है Olga Tokarczuk, option number C जो है जेम्स पेबल, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है माइकल मेयर। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ओल्गा टोकाजुर्क, इनको दिया गया था। ठीक है, question number next, question number 46, question number 46 friend ये कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 46 ये कह रहा है कि which one of the following is not a great Siberian river of Russia. ठीक है, इसका मतलब ये हो गया कि जो निम्न में से कौन सा रूस के साइबेरिया की बड़ी नदियों में नहीं है। Option number A Lena, option number B जो है अमूर, ऑप्शन नंबर सी जो है ओब, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है एनिस। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी यानी कि अमूर। ठीक है, ये जो है वो सही आंसर है। Question number 47, question number 47 ये कह रहा है in which of the following state of Indian Deoni breed of cattle is found, यानी कि इनमें से भारत के किस राज्य में दियोनी नस्ल के मवेशी पाए जाते हैं। Option number A Haryana, option number B Rajasthan, option number C जो है महाराष्ट्र, या फिर ऑप्शन नंबर डी जो है पंजाब। तो फ्रेंड 47 का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र। ये जो दियोनी ब्रीड का जो पशु होते हैं वो जो है महाराष्ट्र के अंदर पाए जाते हैं। Question number 48, in which year project tiger was launched. ठीक है, यानी कि जो ये प्रोजेक्ट टाइगर था, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर जो था ये बाघ बचाओ था। ठीक है, यानी कि जो टाइगर है उसको सेव करना है, वो किस वर्ष लॉन्च किया गया था? 1972, 1984, 1986 या फिर 1973। ठीक है, तो फ्रेंड ये जो, जो था प्रोजेक्ट टाइगर जो था वो जो था 1973 यानी कि 1973 में जो है शुरू किया गया था, लॉन्च किया गया था। Question number 49, question number 49 ये कह रहा है कि Tungabhadra, Tungabhadra multipurpose project is a joint venture of, of the following pair of states, यानी कि तुंगभद्र बहुउद्देशीय परियोजना यानी कि मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट जो था वो निम्नलिखित, इनमें से निम्नलिखित राज्यों में से किस संयुक्त राज्य का संयुक्त उद्यम है? Option A Tamil Nadu and Karnataka, option B Karnataka and Kerala, option C Kerala and Tamil Nadu, या फिर option D Karnataka and Andhra Pradesh. तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है कर्नाटका एंड आंध्र प्रदेश, यानी कि option number D is correct.
क्वेश्चन नंबर 50, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 50 जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, वो ये कह रहा है फ्रेंड कि the proposed sea route Setu Samadhan is a canal through which of the following lands. ठीक है, यानी कि प्रस्तावित समुद्री मार्ग सेतु समुद्रम निम्नलिखित मार्गों में से किस नहर से है। ठीक है, ऑप्शन ए जो है मलक्का स्ट्रेट, ऑप्शन बी जो है मन्नार की खाड़ी, ऑप्शन सी जो है कच्छ की खाड़ी, या फिर ऑप्शन डी 10 डिग्री चैनल। ठीक है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है वो है गल्फ ऑफ मन्नार। ठीक है, ऑप्शन बी इज करेक्ट. तो फ्रेंड आई होप जितने सारे हम लोगों ने अभी मतलब जो भी आज के वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 50 तक का डिस्कशन किया है वो आपके लिए जो आने वाले जितने सारे एग्जाम्स हैं उनमें हेल्पफुल होंगे। ठीक है, तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जेपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर से रिलेटेड हर वो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। और हम लोग जो है आप लोग के रिस्पांस के ऊपर है कि आप लोग का रिस्पांस अच्छा रहा तो हम लोग जो है जो है एक क्रैश कोर्स भी लॉन्च करेंगे जो कि जेपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर का जो एग्जाम होने वाला है उनके लिए होगा। ठीक है, तो प्लीज़ आप शेयर को जो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you.